ग्यान मंत्रा हूम रेमेडीज में आप सभी लोगों का स्वागत है आज हम आप लोगों को बताएंगे कि अगर आप अपने रसोई में गाई को रोटी बनाकर खिलाएंगे तो उससे आप लोगों को क्या फल का प्राप्ती होगी गाई को लेकर भी हिंदू धरम में ऐसे पुरानिक मानने ता ही कि घर में बनी पहली रोटी गाई को जरूर खिलानी चाहिए है जोतिश के जानकारों के मताबिक खाना बनाते वक्त हमेशा पहली रोटी गाई के लिए बनानी चाहिए है इसके बाद ही परिवार का कोई भी सदस से रोटी या कुछ भी खाना खाए कोशिश करनी चाहिए है कि गाई की उस रोटी में थोड़ी सी हल्दी भी मिला दे इससे गाई को रोटी खिलाने का अपारफल मिलता है खास कर गुरुवार को लोई यानि की सना हुआ आटा में हल्दी मिला कर भी गाई को खिलाने से जीवन में शुबदा आती है और हिंदु धरम में जो कहा गया है वह यह कहा गया है कि पुराणों और गरंतों के अनुसार की गाई में 33 करोड देवी देवताओं का वास होता है इसलिए रोज एक रोटी गाई को खिलानी चाहिए है इससे सभी देवता प्रसंद होते हैं व्यक्ति की हर मुराद पूरी होती है और इससे व्यक्ति के परिवार में खुशियों का वास होने लगता है इसलिए हर रोज सुभे पहली रोटी गाई को खिलाएं और उसके बाद आप लोग खाना खाएं यह परंपरा बहुत पुराने समेकाल से चली आ रही है मानने ता ही कि ऐसा करने वाले लोग जीवन में लोकिक और आलोकिक दोनों फलों का प्राप्ति करते हैं अभी के लिए बस इतना ही अगर आप और जादा जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल ग्यान मंत्रा हूम रेमिडीस सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद